उत्तर प्रदेश के जनपद हमीरपुर के सदर हाईवे पर सोमवार सुबह 5:30 बजे कौशाम्बी डिपो अनियंत्रित होकर पलट गई। इस बस में नोएडा और दिल्ली से मजदूरों को महोबा ले जाया जा रहा था। बस में 31 लोग सवार थे, जिनमें से 11 मजदूर घायल हो गए। वहीं हादसे के बाद मौके पर चीख पुकार मच गई। आनन फानन में शासन प्रशासन के अधिकारी मौके पर पहुंचे और सभी को बाहर निकाला गया। वहीं 11 मजदूरों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया।
5 बजे के आसपास सिटी फॉरेस्ट के पास जो दुर्घटनाग्रस्त हुई और उसमें से केवल सामान्य रूप से 11 लोग जो है घायल हुए हैं, जिनका कि प्राथमिक उपचार के बाद महोबा जनपद के थे, वहाँ पे इन्हें भिजवा दिया गया है।
उस्मान भाई today news Usman लिया करो।
ये थाना कोतवाली क्षेत्र में आज सुबह 5:30 बजे के करीब एक बस जो कि महोबा की ओर जा रही थी, वो दुर्घटनाग्रस्त हो गई। अच्छी बात ये रही कि मात्र 11 लोगों को माइनर इंजरीज आई, बाकी सभी लोग सेफ हैं। जो भी चोटिल थे उनको इलाज के लिए हॉस्पिटल में लाया गया और सबका इलाज कराया गया। खान पान की व्यवस्था करा के उनको अभी सुरक्षित रूप से महोबा पहुंचा।
हरदोई के कछौना कस्बे में शनिवार को अज्ञात लुटेरों के द्वारा 103 साल की वृद्ध महिला के साथ लूटपाट करने के मामले का पुलिस ने खुलासा कर दिया। पुलिस इस मामले में 4 लुटेरों को गिरफ्तार कर चुकी है। वहीं लुटेरों की निशानदेही पर पुलिस ने महिला से लूटी गई ज्वेलरी को भी बरामद कर दिया है। बहरहाल पुलिस ने चारों आरोपियों को जेल भेज दिया।
श्रीमती वाइफ ऑफ मुन्नूलाल सोनी, जो कि 103 वर्षीय वृद्ध महिला है, जो वार्ड नंबर 10 पूर्वी बाजार कछौना की रहने वाली हैं, उन अकेले रहती हैं अपने घर में। उनको अकेला देख करके वहाँ के चार व्यक्ति का नाम प्रकाश में आया है। सूरज सनाफ रामचंद्र, निखिल सनाफ सियाराम, शिवा सनाफ गिरीश चंद्र और राकेश सनाफ सियाराम, जो कि नटपुरवा के रहने वाले हैं, कंजड़ बिरादरी के हैं।
सूबे के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रवासी मजदूर हाईवे या फिर रेलवे ट्रैक के सहारे न जाएं, इसके लिए सभी जिलों को अलर्ट किया है। लेकिन कुछ पुलिसकर्मी इसे अपनी मनमानी समझ रहे हैं, जिसमें खाकी को शर्मसार कर देने वाली तस्वीर हापुड़ सिटी कोतवाली के रेलवे फाटक से आ रही है। इसमें पुलिसकर्मी बिना मास्क के जा रहे दो युवकों को सजा के रूप में रेलवे ट्रैक पर लेटकर चलने को कहता है, जबकि मई की तपतपाती धूप में दोनों युवक बार बार उठ भी रहे हैं। ये वीडियो किसी राहगीर ने बनाया और वायरल कर दिया, जिसके बाद पूरे पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। हापुड़ एएसपी सर्वेश कुमार मिश्रा ने जांच कर पुलिसकर्मी के विरुद्ध गंभीर आरोप पाए जाने के कारण पुलिस अधीक्षक के द्वारा पुलिसकर्मी को तत्काल निलंबित कर दिया गया है।
मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें दो पुलिसकर्मी दो व्यक्तियों को रेलवे फाटक पर रोल करा रहे थे। उसके बाद इस वीडियो का तत्काल संज्ञान लिया गया और उन पुलिसकर्मियों की पहचान कराई गई, तो उसमें एक कांस्टेबल मुख्य आरक्षी अशोक मीना जो हापुड़ नगर के हैं और तथा एक होमगार्ड शराफत अली के रूप में पहचान हुई। इन दोनों लोगों का व्यवहार अविधिक एवं अमर्यादित था, जिसके उपरांत इन्हें तत्काल प्रभाव से लाइन हाजिर कर दिया गया है। और